नमस्कार, welcome to EasystudyRM. 100 MCQ series में ये हमारा फोर्थ video है, तो आइए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 देखिए, broom is used for. Broom mean झाड़ू। झाड़ू को हम लोग इसलिए यूज करते हैं, सभी को पता होगा, स्ट्रीट को स्वीप करने के लिए। तो राइट आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, how many length varies of a broom. जो झाड़ू का होता है लेंथ कितना वेरीज करता है, तो ये 80 टू 85 सेंटीमीटर, राइट आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, minimum size of hand carts. Hand cart जो होता है उसका मिनिमम साइज कितना होता है, तो राइट आंसर ए हो जाएगा, 1010 into seven hundred into two fifty M M. Question number 4 देखिए, shovel is used for. Shovel का मतलब बहुत लोगों को शायद नहीं पता हो, शॉवेल होता है, आप इसको बेलचा बोलिए, ये कुदाल से थोड़ा अलग होता है, जो कि ट्रैक्टर से जो बालू होता है उसको लोड करने और अनलोड करने का काम आता है, और इसको डिगिंग पर्पस के लिए भी यूज कर सकते हैं हम लोग। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा D, shovel is used for digging material, lifting material, moving material. Question number 5 देखिए, what is capacities of a dumper. जो डंपर होता है उसका कैपेसिटी कितना है होता है, तो ये 12 मीटर क्यूब हो जाएगा। तो right answer C. Question number 6 देखिए, which is transfer station location in the following. मतलब ट्रांसफ़र स्टेशन का जो लोकेशन है इनमें कहाँ होना चाहिए, तो पहला होना चाहिए कि टाउन के सेंटर में लोकेटेड हो, ताकि वेस्ट चारों तरफ से कलेक्ट इजीली हो जाए। और दूसरा डिस्पोजल साइट रहे, उससे ज़्यादा दूरी पे नहीं होना चाहिए, नहीं तो बहुत कॉस्ट आ जाएगा और टाइम भी लगेगा। तीसरा ट्रैफिक फ्लो स्मूथ होना चाहिए। तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 6 का राइट आंसर डी हो। क्वेश्चन नंबर 7 देखिए, in the following which factors affecting selection sites for transfer station. Transfer station select करने के लिए हम लोग को कौन-कौन सा फैक्टर का ध्यान रखना चाहिए। एक ट्रैफिक फ्लो होगा, दूसरा ज़मीन का कीमत कहाँ है, रेट ऑफ लैंड, और तीसरा इलेक्ट्रिसिटी। तो राइट आंसर डी हो जाएगा, all the above. Question number 8 देखिए, what is capacity varies in case of compactor vehicles. Compactor vehicles के केस में उसका कैपेसिटी कितना वेरीज करता है, तो राइट आंसर सी हो जाएगा, 5 to 10 cubic metre. Question number 9 देखिए, what is the full form of M S W M. M S W M का फुल फॉर्म क्या होता है, सभी को पता होगा, municipal solid waste management, right answer A. Question number 10 देखिए, in the truck the loading height should not exceed. Truck का जो लोडिंग हाइट होता है वो इस कितना से आप ज़्यादा ट्रक में लोड नहीं कर सकते हैं, तो उसका लोडिंग जो हाइट होता है उसका लिमिट होता है 1.6 मीटर। आप 1.6 मीटर से ट्रक में ज़्यादा लोड नहीं कर सकते हैं, नहीं तो फिर क्या होगा, पुलिस पकड़ेगी और क्या, ओवरलोड के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 11, the capacity of animal carts generally ranges between. जो एनिमल कार्ट्स होता है उसका कैपेसिटी का रेंज कितना कितना के बीच में होता है, तो 1 से 2 क्यूबिक मीटर के बीच में होता है। क्वेश्चन नंबर 12 देखिए, hand cart have how many bins capacity. एक हैंड कार्ट में कितना बिन कैपेसिटी होता है, तो ये 4 टू 8 होता है, तो राइट आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर 13 देखिए, in the following which parameters to be taken while making a storage facility for solid waste. Solid waste storage facility बनाते समय हम लोग को किन किन पैरामीटर का ध्यान रखना चाहिए, तो सबसे पहले इफिशियंसी देखेंगे, दूसरा कन्वीनियंस देखेंगे, आराम है कि नहीं है, सुविधा है कि नहीं है, तीसरा कॉम्पेटिबिलिटी देखेंगे कि वो कॉम्पेटिबल है कि नहीं है। तो राइट आंसर हो जाएगा D, all the above. Question number 14 देखिए, in the following which factor affecting the collection of dry refuse. Dry refuse के कलेक्शन में कौन-कौन सा फैक्टर है जो कि अफेक्ट करता है, तो पॉपुलेशन डेंसिटी अफेक्ट करता है, टाइम ऑफ कलेक्शन ये भी अफेक्ट करता है, और कॉस्ट ऑफ कलेक्शन तो होता ही है। तो राइट आंसर हो जाएगा D, all the above. Question number 15 देखिए, the normal capacity of litter bin is. Litter bin जो गंदगी जो हम लोग डालते हैं तो उस तरह का जो डस्टबिन होता है उसी को लीटर बिन कहते हैं। जैसे आप लोग पार्क में या फिर कोई फूड का शॉप है वहाँ पे बगल में देखते हैं, तो जो नॉर्मल कैपेसिटी होता है लीटर बिन का वो 250 लीटर होता है। राइट आंसर सी हो जाएगा। Litter bin usually made up of, तो लीटर बिन जो बना रहता है वो मेटल का भी होता है और प्लास्टिक का भी होता है, तो राइट आंसर हो जाएगा C, both A and B. Question number 17 देखिए, one bin capacity of dash litre, जो एक बिन जो होगा ना उसका कैपेसिटी कितना होगा, तो ये 25 लीटर का एक बिन होगा, तो राइट आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर 18 देखिए, which of the following solid waste disposal methods is ecologically most acceptable. तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे कंपोस्टिंग। कंपोस्टिंग जो है ecologically most acceptable waste disposal method है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 19, यहाँ पे मैच द फॉलोइंग है।
तो वेरियस सॉलिड डिस्पोजल मेथड दिया हुआ है और उसका फीचर्स है, इसको मैच करना है। तो हम डायरेक्ट आपको इसका आंसर बता देते हैं। पहला इंसिनरेशन है, तो इंसिनरेशन ए का थ्री हो जाएगा, हाई ऑपरेशनल मेंटेनेंस कॉस्ट। दूसरा सैनिटरी लैंडफिल्स है, तो सैनिटरी लैंडफिल्स में ट्रैक्टर हो जाएगा। फिर तीसरा देखें कंपोस्टिंग है, तो composting requires pre sorting, grinding and turning. एक लास्ट बच गया डी, साल्वेज बाय सॉर्टिंग, तो ये टू हो जाएगा, limited to special waste and selected materials. Question number twenty देखिए, organisms that mineralize organic matter in an ecosystem are called decomposers. Aerobic method of composting is called indoor method. Right answer इसका बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखिए, the term refuse generally does not include. Refuse है टर्म, वो इनमें से कौन शामिल नहीं है, तो ह्यूमन एक्सक्रीटा है वो रिफ्यूज मटेरियल में नहीं आता है, बाकी सब है, जैसे putrescible, decomposable solid waste, ashes, non putrescible solid waste, सब रिफ्यूज मटेरियल है। तो राइट आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखिए, for rural areas most suitable solid waste disposal method is. तो ग्रामीण जो इलाका है वहाँ पे सबसे ज़्यादा suitable waste disposal method composting है, ताकि उससे ये तो दो काम हो जाएगा, एक वेस्ट मैनेजमेंट भी हो जाएगा और दूसरा वो मैन्योर के लिए, ऑर्गेनिक फार्मिंग फार्मिंग के लिए बहुत ज़रूरी रहेगा, जो कि इन्वायरमेंटल फ्रेंडली है और ह्यूमन हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा होगा। तो राइट आंसर इसका बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखिए, on mass basis the largest fraction of the municipal solid waste from a typical Indian city is made up of the composting substance. Right answer यहाँ पे बी होगा, ऑलरेडी हम यहाँ पे फिल कर चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए twenty four, the most popular method of solid disposal in India is. तो अगर पिछले पिछले क्वेश्चन में हम लोग देखें कि ग्रामीण इलाका में most solid waste disposal method composting है, लेकिन पूरे इंडिया में अगर पूछें तो यहाँ पे राइट आंसर सी हो जाएगा, लैंडफिल्स। तो landfill is the most popular method of solid disposal in India. Question number twenty five देखिए, biomedical waste comprising of both solid and liquid waste generated in Indian hospital is about 1.45 kg per day per patient. Which of the following method is generally not adopted for safe disposal of biomedical waste?
तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी, लैंड फिलिंग्स। बाकी सब सेफ डिस्पोजल है बायोमेडिकल वेस्ट का। जैसे हम लोग बायोमेडिकल वेस्ट डिस्पोज करने के लिए इंसिनरेशन का यूज करते हैं, हाइड्रोक्लेइंग का यूज करते हैं, श्रेडिंग आफ्टर डिसइंफेक्शन, लेकिन लैंडफिल्स नहीं करते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 देखिए, pick out the wrong statement, autoclaving of biomedical waste is. तो ऑटोक्लेविंग के बारे में हम पिछले video में बता चुके हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा A, a high heat thermal process. यही गलत है, बाकी सब सही है। जैसे followed by its shredding off and suitable disposal, meant for disposal of solid waste only, a low heat thermal process. Next question देखिए, question number 27, the aerobic and anaerobic methods और mechanical composting of refuse disposal as practised in India are called Indore method and Bangalore method respectively. Right answer इसका ए हो जाएगा। क्वेश्चन 28 देखिए, the method of refuse disposal burial in trenches is called. तो इसको कंपोस्टिंग कहते हैं, सबको पता ही होगा। तो right answer A. Question number 29 देखिए, sanitary landfills may cause troubles during peak monsoon, leachate is coloured liquid that comes out of. तो ये सैनिटरी लैंडफिल से ही निकलता है। Right answer C. Question number 30 देखिए, pick out the wrong statement. इन सभी में से रॉन्ग स्टेटमेंट कौन सा है? तो ए बी सी सही स्टेटमेंट है, डी जो है रॉन्ग स्टेटमेंट है। Biomedical waste management and handling rules were enacted in India under Environment Protection Act 1986 in the year 1986। ये गलत है, बाकी सब सही है। जैसे incineration can be adopted for disposal of both liquid and solid biomedical waste. Liquid biomedical waste can be disposed of by disinfection and discharge into sewers. According to biomedical waste management and handling rules, various biomedical waste types are segregated by collecting the waste into yellow, red and black colored container. ये तीनों सही है, लास्ट वाला ये रॉन्ग स्टेटमेंट है। तो 30 का राइट आंसर हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर 31 देखिए, dash is not having a permanent site for disposal of high level radioactive waste generated in nuclear power plants. तो India is not having a permanent site for disposal.
और बाकी सारे देश रसिया, यूएसए और कनाडा सबके पास है permanent disposal site for disposal of radioactive waste जो न्यूक्लियर पावर प्लांट से निकलता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर 32 देखिए, spent fuels generated in nuclear power plants contain plutonium 239, a long life hazardous radioactive substance which has a very long life period, which have a very long half life period of the order of dash year. तो ये 24,000 ईयर तक इसका हाफ लाइफ पीरियड होता है। तो राइट आंसर हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर 33 देखिए, the furnace of municipal incineration consist of grate system and combustion chambers. Because of high temperature and high moisture content of the exhaust steam have not been used to control emission from municipal incineration. तो राइट आंसर इसका हो जाएगा A, bag houses. Next question देखिए 34, what rubbish material do we throw away the most. तो राइट आंसर हो जाएगा इसका सी, पेपर। वो कौन सा रबिश मटेरियल है जिसको हम लोग सबसे ज़्यादा फेंकते हैं, तो वो पेपर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 35 देखिए, used oil should be disposed of by. जो यूज्ड ऑयल है उसको कैसे डिस्पोज करना चाहिए, तो राइट आंसर ए हो जाएगा, collecting it in a sealed container and taking it to an oil changing business. तो 35 क्वेश्चन का आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, how long does it take styrofoam to break down in a landfills. Landfills में स्टायरो, जो स्टायरोफोम रहेगा वो कितना टाइम लगाएगा ब्रेक डाउन होने में, तो ये 500 ईयर्स लगाता है। राइट आंसर हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर 37 देखिए, what is the environmentally friendly way to dispose of used tyre. Used tyre को हम लोग कैसे इन्वायरमेंटली फ्रेंडली डिस्पोज करेंगे, तो राइट आंसर इसका ए हो जाएगा। जो प्लेइंग ग्राउंड है उसमें मैटिंग होता है, तो रिसाइकल कर देंगे यूज टायर को और उसमें प्ले ग्राउंड जो है उसमें मैटिंग का यूज कर देंगे हम लोग। मैटिंग करके हम लोग इन्वायरमेंटली फ्रेंडली इसको डिस्पोज कर सकते हैं यूज टायर को। तो राइट आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर 38 देखिए, mercury is a hazardous chemicals, which items does not contain mercury. तो क्लिनिकल थर्मोमीटर में मरकरी होता है, फ्लोरोसेंट लाइट बल्ब में मरकरी होता है, ब्लिंकिंग लाइट इन स्नीकर्स उसमें भी मरकरी होता है, तो कंप्यूटर डिस्क है उसमें मरकरी नहीं होता है। तो क्वेश्चन 38 का राइट आंसर सी हो जाएगा। Question number 39, which of the following items are recyclable. तो प्लास्टिक मिल्क बैग्स रिसाइक्लेबल है, सीरियल बॉक्सेस ये भी रिसाइक्लेबल है, और अल्मोनियम सोडा कैंस ये भी रिसाइक्लेबल है। तो राइट आंसर डी हो जाएगा, all A B C A.
Question number 40, most of the domestic trash thrown away each day end up getting. तो हम लोग घर से जो कचरा फेंकते हैं उसको ज़्यादातर जो जित जो है हम लोग जला देते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा B. Question number 41, which of the following is non biodegradable. तो इनमें से नाइलॉन जो है नॉन बायोडिग्रेडेबल है। Right answer is D. Question number 42 देखिए, the most serious environmental effect posed by hazardous waste is. Hazardous waste का सबसे ज़्यादा इन्वायरमेंटल इफेक्ट क्या होता है? तो ये क्या करता है, हजार्डस वेस्ट जो ग्राउंड वाटर है उसको गंदा कर देता है, कॉन्टामिनेट कर देता है। तो राइट आंसर हो जाएगा B, contamination of ground water. Question number 43 देखिए, vermicomposting of a solid waste is done by. तो सॉलिड वेस्ट का वर्मी कंपोस्टिंग हम लोग वर्म का इस्तेमाल करते हैं और वर्म का इस्तेमाल करके सॉलिड वेस्ट को वर्मी कंपोस्टिंग में कन्वर्ट करते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा D. Question number 44, which of the following is non biodegradable. तो इनमें से फ्रूट्स, अर्थ और वेजिटेबल बायोडिग्रेडेबल है। तो राइट आंसर हो जाएगा डी, अल्मोनियम फॉइल जो है नॉन बायोडिग्रेडेबल है। क्वेश्चन नंबर 45 देखिए, if waste material contaminate the source of drinking water which of the following disease will spread. अगर हम लोग का ड्रिंकिंग वाटर के सोर्स में अगर वेस्ट मटेरियल उसमें मिल जाए या वो पानी प्रदूषित हो जाए तो कौन सा बीमारी होता है? तो इस बीमारी के कारण टाइफाइड होता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ए, स्कर्वी। विटामिन सी अगर आपको 3 महीने तक नहीं मिलेगा तो स्कर्वी हो जाएगा। अमीनिया पता ही होगा, आयरन की कमी से होता है, और मलेरिया मच्छर के काटने से होता है। आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख कर बताइए कि मलेरिया कौन से मच्छर के काटने से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number 46, which of the following solid waste material can not be decomposed by bacteria to form compost. तो dead plants, kitchen waste, bodies of insects living in the soil, ये सब के डिकम्पोज्ड होने से क्या होता है, कंपोस्ट बनता है। लेकिन आप प्लास्टिक बैग्स को डिकम्पोज कीजिएगा तो कंपोस्ट बनेगा? बिल्कुल नहीं बनेगा। तो राइट आंसर हो जाएगा 46 का B, plastic bags. Question number 47 देखिए, fly ash emitted from chimneys of thermal power plants can be used. जो चिमनी से जो फ्लाई ऐश निकलता है, थर्मल पावर प्लांट के चिमनी से जो फ्लाई ऐश इमिट होता है, तो उसका यूज्ड हम लोग किस चीज़ में करते हैं? तो वो जो ब्रिक्स मैन्युफैक्चरिंग होता है, जो कंस्ट्रक्शन वर्क के लिए जो ईंटा लगता है ना, ब्रिक्स मैन्युफैक्चरिंग, उसमें करते हैं हम लोग उसका यूज। तो राइट आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर 48 देखिए, pick out the wrong statement about the solid waste management. Solid waste management में रॉन्ग स्टेटमेंट कौन सा है ये। यहाँ पर रॉन्ग स्टेटमेंट ए हो जाएगा। Sanitary landfills method of solid waste disposal is suitable for garbage disposal. बाकी सब सही है, जैसे बी सी डी। चलिए हम आप लोग के लिए पढ़ देते हैं। Nuisances from rodent and fly is controlled in the disposal of solid waste by sanitary landfills method. Disposal of solid waste by composting is efficient with temperature and pH control. The effective measure of solid waste disposal employs the principle of 4 R's, which include reduction, recycling, reuse and recovery. तो राइट आंसर यहाँ पे ए हो जाएगा। 49 क्वेश्चन देखिए, Windrow is a method of solid waste disposal by. तो विंड्रो सॉलिड वेस्ट का मेथड है, कंपोस्टिंग के द्वारा होता है, तो राइट आंसर हो जाएगा B. Most suitable method of solid waste disposal in rural area is composting. पिछले शायद ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, कोई बात नहीं, रिवीजन हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the end product formed after separation and anaerobic bacteria digestion of organic municipal solid waste is called. तो ये ह्यूमस इसको बोलते हैं, राइट आंसर हो जाएगा B. Next question, which of the following materials is used as landfill sealant for control of gas and leachate movement. तो जो लीचेट है ना, वहाँ से गैस निकलता है, तो उसको कंट्रोल करने के लिए हम लोग उसको सील कर देते हैं। तो सील करने का जो मटेरियल होता है वो बेंटोनाइट होता है, तो याद कर लीजिएगा, land landfill sealant materials bentonite है। बेंटोनाइट का यूज करके हम लोग वहाँ पे सील करते हैं ताकि गैस और लीचेट का मूवमेंट ना हो सके। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the daily cover of municipal solid waste landfill consist of compacted soil. Right answer B हो जाएगा। Next question, which of the following solid waste disposal method conserves energy most efficiently. तो कौन सा सॉलिड वेस्ट डिस्पोजल मेथड है जो कि एनर्जी को मोस्ट इफिशियंटली कंजर्व करता है? तो राइट आंसर हो जाएगा B, incineration with heat recovery. अगला क्वेश्चन देखिए, in which of the following method of solid waste disposal methane recovery is a positive trend. तो सैनिटरी लैंड फिलिंग्स में मीथेन रिकवरी एक पॉजिटिव ट्रेंड है, तो राइट आंसर हो जाएगा बी।
क्वेश्चन नंबर 56 देखिए, the most of municipal solid waste generated is, तो प्लेस्ड इन लैंडफिल्स। जितने भी मतलब ज़्यादातर जो म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट जनरेट करते हैं उसको लैंडफिल्स में हम लोग डाल देते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर 57 देखिए, waste does not come under the category of hazardous waste. कौन सा वेस्ट है जो हजार्डस वेस्ट के कैटेगरी में नहीं आता है? तो नॉन टॉक्सिक, टॉक्सिक मतलब जहरीला, जो नॉन टॉक्सिक वेस्ट होता है वो हजार्डस वेस्ट के कैटेगरी में नहीं आता। बाकी जितने भी हैं रिएक्टिव है, इनफ्लेमेबल है और कोरोसिव है, सब हजार्डस वेस्ट के अंदर आता है। तो यहाँ पर राइट आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 58 देखिए, which sequence of responses toward solid waste leads to the least amount of energy used. तो इसमें बी हो जाएगा, reduce, reuse, recycle. Question number 59 देखिए, which of the following are biodegradable waste product. तो राइट आंसर हो जाएगा C, vegetable peels, garden refuse, paper. Question number 60 देखिए, non biodegradable means a substance that can not decompose naturally. Non biodegradable का मतलब क्या है कि वैसा सबस्टेंस जो नेचुरली डिकम्पोज नहीं हो, ब्रेकडाउन नहीं हो नेचर में, इन्वायरमेंट में, उसको बोलेंगे नॉन बायोडिग्रेडेबल मटेरियल। तो राइट आंसर हो जाएगा 60 का ए। 61 देखिए, the total weight of solid waste generated in a town is 72,850 L B S per week, whose population is 3500 person. The unit generation rate of solid waste kg per capita per day is, तो ये मैथमेटिकल है, आप लोग सोल्व कीजिए इसको। राइट आंसर आ जाएगा इसका सी, 1.3। क्वेश्चन नंबर 62 देखिए, the major gases produced from sanitary landfills are due to. Sanitary landfill से जो मेजर गैसेस निकलते हैं वो किस कारण से निकलते हैं? तो वहाँ पे ऑक्सीजन का कमी होता है, तो ऑक्सीजन के कमी में एनारोबिक डिकम्पोजिशन होता है। तो एनारोबिक जब भी डिकम्पोजिशन होगा ऑर्गेनिक मैटर का, तो सैनिटरी लैंडफिल्स में मेजर गैसेस निकलता है। तो राइट आंसर हो जाएगा A, anaerobic decomposition of biodegradable organic matter. Question number 63 देखिए, the minimum area of land desirable for sanitary landfills that is sufficient to operate for at least.
तो एक साल के लिए ही होता है, तो राइट आंसर हो जाएगा A, 1 year. Question number 64 देखिए, in general the organic waste material decomposes rapidly 3 to 5 years is. तो ये फूड वेस्ट, न्यूज़पेपर और लीव्स 3 से 5 साल में सभी डिकम्पोज कर जाते हैं, तो राइट आंसर हो जाएगा D, all of the of above. Question number 65 देखिए, sanitary land filling is an operation in which waste to be disposed of is compacted and covered with a layer of soil at the end of day's operation. तो राइट आंसर हो जाएगा बी, यानी कि एक दिन का ऑपरेशन के बाद ही ये आपको सैनिटरी लैंडफिल्स जो ऑपरेशन है डिस्पोज्ड ऑफ हो जाएगा। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर 66 देखिए, improvements to landfill design include. तो लैंडफिल डिज़ाइन जो होता है उसका इम्प्रूवमेंट कौन-कौन शामिल है? तो लीचेट कलेक्शन सिस्टम मेन जो डिज़ाइन होता है लैंडफिल में, तो लीचेट कलेक्शन सिस्टम को ही इम्प्रूव करना होता है। तो राइट आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर 67 देखिए, in Japan and Switzerland the most common waste disposal method are. Japan and Switzerland में सबसे कॉमन जो है वेस्ट डिस्पोजल मेथड कौन है? तो वहाँ पे रिसाइकल कर देते हैं और इंसिनरेट कर देते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा C, recycling and incineration. Question number 68 देखिए, incinerator ash usually contains which of the following chemicals. जो इंसिनरेटर एश होता है उसमें कौन सा केमिकल्स यूजुअली पाया जाता है? तो उसमें हेवी मेटल पाया जाता है। Right answer A. Question number 69 देखिए, the cheapest method of municipal solid waste disposal in the current time is. Municipal solid waste disposal का सबसे चीपेस्ट मेथड, सस्ता मेथड अभी लैंड, लैंड डिस्पोजल है। तो राइट आंसर हो जाएगा B, land disposal. Question number 70 देखिए, composting uses process to transfer organic material into compost. तो नेचुरल मेथड का हम लोग यूज करते हैं कंपोस्ट बनाने के लिए। तो राइट आंसर हो जाएगा सी, जो नेचुरल प्रोसेस है उसका यूज हम लोग करते हैं कंपोस्ट बनाने के लिए, कंपोस्टिंग के लिए। तो 70 का राइट आंसर हो जाएगा सी। देखिए 71 question number, banning the sale of one time use beverage container would be. जैसे चाय कॉफ़ी पीते हैं तो जिसमें पीते हैं उसको अगर बैन कर दिया जाए तो क्या होगा? तो ये लीटर को भी रिड्यूस करेगा, एनर्जी सेव करेगा और मनी सेव करेगा। तो राइट आंसर डी हो जाएगा, all of the above. Question number 72 देखिए, one technological problem with plastic recycling is. Plastic recycling से करने में क्या चुनौती या क्या दिक्कत आती है? तो राइट आंसर हो जाएगा D, people do not like to recycle, different type of plastics can not be recycle together, the technology to recycle plastics does not exist. तो राइट आंसर हो जाएगा 72 का डी। 73 क्वेश्चन देखिए, the United States produces one half of the world e waste and recycle dash of it. तो राइट आंसर हो जाएगा टेन टू फिफ्टीन परसेंट। तो यूनाइटेड स्टेट्स है, पूरा जो वर्ल्ड है उसका 50% वेस्ट प्रोड्यूस करता है और उसमें से टेन टू फिफ्टीन परसेंट को वो रिसाइकल कर लेता है। क्वेश्चन नंबर 74 देखिए, which of the following is not type of e waste. E waste का कौन सा टाइप नहीं है? तो डिस्कार्डेड टीवी सेट जो है ई वेस्ट में आ जाएगा, डिस्कार्डेड सेल फोन और discarded computer monitors e waste में आ जाएगा, और डिस्कार्डेड कंप्यूटर प्रिंटेड भी ई वेस्ट में आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे ध्यान देने वाली बात ये है कि डिस्कार्डेड कंप्यूटर प्रिंटर पेपर है, तो ये जो है B discarded computer printer paper e waste में ये नहीं आएगा क्योंकि पेपर है। तो राइट आंसर हो जाएगा 74 का बी। 75 क्वेश्चन नंबर देखिए, waste that includes paper, food waste, can, bottles, yard, glass, wood and the similar items is called. तो इसको हम लोग बोलते हैं municipal solid waste. Right answer C. Next question, hazardous waste include radioactive waste which will have to be stored safely for as long years. तो इसको टू लाख फोर्टी थाउजेंड ईयर्स तक इसको हम लोग सेफली स्टोर किया जा सकता है या फिर ये इन्वायरमेंट में रहेगा। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका डी। 77 क्वेश्चन नंबर देखिए, how much of the waste we mixed crush and bury could actually be recycle. तो ये 75% रिसाइकल हो सकता है, तो राइट आंसर हो जाएगा डी। 78 क्वेश्चन देखिए, with 5% of the world population United State produces about 1/3 of the world solid waste. United State है वो पूरा जो वर्ल्ड पॉपुलेशन है उसका 5% ही लोग वहाँ पे रहते हैं, लेकिन जो सॉलिड वेस्ट है वो 1/3 यानी 33.33% जनरेट करते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा डी। 79 क्वेश्चन नंबर देखिए, for each 1 K G of electronics in a computer how much solid and liquid waste are created. Electronics computer में जो इलेक्ट्रॉनिक्स होता है, 1 के जी इलेक्ट्रॉनिक्स बनाने के लिए हम लोग 9 ton solid liquid waste create कर देते हैं। राइट आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर 80 देखिए, garbage produced directly by household and business account for dash percent of solid waste produce in the United States. तो गार्बेज जो होता है, जितने भी सॉलिड वेस्ट निकलते हैं यूनाइटेड स्टेट में, उसका 2% ही होता है। तो राइट आंसर इज हो जाएगा ए।
81 क्वेश्चन नंबर देखिए, Each discarded computer contain approximately 2 kg of which metal? तो एक कंप्यूटर अगर आप, अ, फेंकते हैं, डिस्कार्ड करते हैं, तो उसमें 2 केजी कैडमियम मेटल निकलेगा। तो राइट आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर 82 देखिए, the primary emphasis in the US EPA's pollution prevention hierarchy is to, right answer D, sell pollution emission permit to other companies. Question number 83 देखिए, what is the most desirable method of dealing with the municipal solid waste? तो डी हो जाएगा right answer, recycling. Recycling is the most desirable method of dealing with municipal solid waste. Question number 84 देखिए, the US EPA defines hazardous waste by, तो राइट आंसर हो जाएगा D, all of the above, toxicity and reactivity, corrosivity, ignitability. Next question देखिए, क्वेश्चन नंबर 85, which of the following statement does not describe a problem associated with modern landfills? तो राइट आंसर हो जाएगा B, materials buried in landfills decomposes in 5 year. Question number 86 देखिए, what is the most helpful things that a consumer can do to make sure that more material are recycled? तो राइट आंसर हो जाएगा D, make an effort to buy product made from recycle material. Question number 87 देखिए, which of the following produces the maximum solid waste? Maximum solid waste manufacturing के द्वारा प्रोड्यूस होता है, तो राइट आंसर हो जाएगा A. Question number 88, which items make up the largest percentage of waste produced by household and the businesses? तो पेपर प्रोडक्ट है राइट आंसर, तो 88 का हो जाएगा सी। 89 देखिए question number, what percent of the energy needed to make aluminium cans from ore is needed to make recycled aluminium cans from used aluminium cans? तो ये 60% हो जाएगा right answer C. Question number 19 देखिए, तो 90 क्वेश्चन नंबर देखिए, which of following correctly describes the disposal of waste by composting? तो राइट आंसर हो जाएगा B, composting could reduce the amount of waste that restaurant, food processing plants and animal feed lots sends to landfills. Question number 91 देखिए, which of the following correctly described biodegradable plastics?
तो क्वेश्चन नंबर 91 का आंसर हो जाएगा D, all the above. Some plastics are designed to deteriorate when exposed to sunlight. Plastics that contain sugars can be broken down by soil bacteria. Degradable plastics usually break down into smaller piece of plastics. तो right answer is D. Question number nineteen to ninety two देखिए, which of the following is not consider hazardous waste. तो इसमें से कौन सा वेस्ट है जिसको हम लोग हजार्डस नहीं मानते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा B, rotting meat and other food waste, ये हजार्डस नहीं है। 93 क्वेश्चन नंबर देखिए, some hazardous waste is disposed of by deep well injection. This procedure, तो इसको बी बोलेंगे, stores waste in layers of dry rock below the water table. तो राइट आंसर 93 का हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर 94 देखिए, the methane found in landfill is a gas that, right answer हो जाएगा इसका D, may be captured and used to produce energy. Question number 95 देखिए, which of the following is a true statement about recycling. Recycling के बारे में इसमें से सही स्टेटमेंट कौन सा है? तो राइट आंसर सी हो जाएगा, after they are collected recyclable materials are cleaned and processed. Question number 96 देखिए, the process of composting, composting का प्रोसेस क्या है? द प्रोसेस ऑफ कंपोस्टिंग, इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, could effectively handle a variety of waste. Question number 97 देखिए, the main problem with so called biodegradable plastic is that, तो मेन प्रॉब्लम इसका क्या है? तो राइट आंसर ए हो जाएगा, only its organic portion actually decomposes. Question number 98 देखिए, which of the following is not a method of reducing hazardous waste. इनमें से कौन सा ऐसा मेथड है जो कि हजार्डस वेस्ट को रिड्यूस नहीं करता है? तो राइट आंसर ए हो जाएगा, allowing fungi to break down petroleum sludge. Question number 99 देखिए, a common characteristics of all hazardous waste land disposal facility is that they, तो राइट आंसर ए हो जाएगा, they are long term storage site. Question number 100 देखिए, इस video का ये आखिरी क्वेश्चन है, तो आइए देखिए, from 1970 to the present the percentage of waste that is recycled has increase from 5 to dash percent, तो ये 30% राइट आंसर ए हो जाएगा, यानी कि 1917 में 5% रिसाइकल्ड हुआ करता था वेस्ट मटेरियल, अब ये बढ़ के अब भी 2022 तक हम लोग 30% वेस्ट को रिसाइकल कर देते हैं। तो video में लास्ट तक, आखिरी तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you guys, thank you guys for watching the video.